इसी प्रकार से महाराज स्री के स्रिमुक से कथा प्रसंगों का निरंतर आनन लेने के लिए पुझिस्री के आधिकारिक यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें उद्देश सपस्ट हो साध्य निश्चित हो साधक नियत है साधना की विधी तैं कर ले साधन भगवान अपने आप उपलब्द कराते साधन की आयाय नहीं करना कैजे करेंगे साध्य में ऐसी क्षमता होती है कि साधक को सब मार्ग प्रदान करते हैं मैं बार-बार स्मर्ण करता हूं श्रय अनुमान जी माराज को भगवान ने बेजा है मां का पता लगाने तो दो बात कहीं बहु प्रकार सीतन ही समुझाये हो कही बल बिरह बेग तुम आयो भगवान ऐसा पता रहे हैं जैसे हनुमान जी पहले से जानते हो कि माता जी कहां है बहुत पकार समझाना अरे पते नहीं कहां है माई नहीं साधक है अनुमान जी साध्य है मां साधना की विदी अनुमान जी को दे करनी है साधन भगवान उपलब्ध कराएंगे साधक को साधन नहीं जुटाना साधन तो परमात्मा अपने आप अबलब्ध करा दे तो स्पष्ट हो जगत के विवहार का तो हो ही भहिया परमार्थ यात्रा का उद्दश बहुत स्पष्ट हो हमारा एतु क्या है जब हेतु स्पष्ट होता है तो साधना सहज हो जाती है सरल हो जाती है हेतु अर्तात प्रियोजन क्या है निमित्त क्या है भगवान की कथा की सम्रचना पुझबाद गष्वाम जी का नवित्त है भगवान श्यो मासिवा की किरपा प्राप्त करके और यह राम चरित्र गष्वाम जी ने सनातन संस्क्रति सनातन धर्म सनातन जीव के लिए भेट के अब देखिए बनिति भोति कोई वो देश्य नहीं था शरिराम चरित लिखना पुझबाद गष्वाम जी की भक्ति है उसके पीचे यह हे तु नहीं था कि हमारे ने रहने के बाद सनातन समाज को इसका लाभ मिलेगा यह हे तु नहीं परंतु कीरति भनिति भूति भलसोई सुरुसरी सम सब कहें हित्त होई हम जो कुछ भी कर रहे हैं जो कुछ भी करेंगे उसमें से यह निरणे अवश्य रखना चाहिए कि हम जो कर रहे हैं वरतमान के लिए क्या हितकारी है और हमारे बाद के लिए क्या हितकारी है स्रेष्ट वक्ति को इसका चिंता नवश्य करना चाहिए केवल वरतमान का संग्रह स्रेष्ट नहीं करता पुराण में कथा आती है भगवान मनुजी जो मनुश्यों में हमारी आपकी मानमे संस्कृत के लिए प्रधम विदा और मा है चलो भगवान से लोगों कोल्जन होगी स्रिष्ट के आदि माता विदा मा सत्रुपा और मनुजी भगवान के निमित तेईस हजार वरस तक तब किये भगवान प्रतक्ष हुए तो भगवान से मनुजी ने भगवान के कहने पर वर मांगा क्या मांगा चाहम तुम ही समान सुथ एक बार नहीं पुरान पुरुशुत्तम कहते हैं तीन जनम तक जगत के जीव पिता का जो पुत्र में राग हो हम आपको पुत्र रूप में तीन जनम तक चाहते भगवान ने वचन दे दिया आप अयुध्या में राजा होंगे विश्ववन सुमें होंगे और कलिकाल के अंतिम चर्ण में संभल प्रोग्राम में जब आपका जनम होगा तब भी हम कल की स्वरूप से अवथार देकल कल की अवथार के नाम से जाने जाएंगे तो दो तो भी चुका तीसरा आने वाला है अब ये तप का फल है श्री मनुजी सत्रुपामिया ने तप किया तो भगवान ने उनके तप्रसे प्रसन्न होकर उनको इवर दे दिया आपको तीन जनम पुत्र सुख प्राप्त होगा मेरे द्वारा जीवन में जो भी तप करेगा भगवान उसको उसकी मनों वांचित वस्तो वश्ष प्रदान करते है हैसानिक केवल मनुष्यों को देते है असुरों को भी भगवान देते है गंधर्वों को भी देते रिश्री मुनित पस्चरिया में रत रते हैं उनको भी भगवान देते है देवताओं को भी देते जो जिस प्रकार भगवान के निमित तब करता है तो यह क्या हुआ साधक का साध्य क्या है ये देश शिक्डम स्पस्टो और वर्तमान का नहीं हमको हमारे भविश्य के अनुसार भी चिंतन करते रहना चाहिए ये कदागा सिद्धांग है इसी तरह सुनते रहिए चैनल को सब्सक्राइब करिए बिल आइकन को दबा दीजिए और पुन्य अर्जन के लिए अपनों में सेयर करिए